यह देखिए मेरा जैसमीन या मोगरा का प्लान्ट है और इसकी ग्रोथ काफी अच्छी चल रही है यह मुझे इन गर्मी के मौसम में तीसरी बार फ्लावरिंग दे रहा है और काफी अच्छी फ्लावरिंग इसमें हो रही है तो अभी इसमें देखिए फिर से कलिया बनना तो उसके लिए मैंने वर्मी कंपोस्ट और नीमखली को एक साथ मिलाया हुआ है इसके साथ मैंने बोनमील थोड़ा सा एक चमच दिया हुआ है और एनपी के उनिस उनिस का यूज करती हूँ एक साथ मुठी के करीब जिसे हम चूना कहते हैं यह सबको मिला करके आपको अपने प्लांट में डालना है और इसके बाद अच्छे से कुड़ाई करनी है ताकि जो यह फटलाइजर हमने दिया है यह सोयल में अच्छे से मिक्स हो जाए और इसके बाद इसको वाटरिंग करना है सबसे जरूरी काम फूल खत्म होने के बाद इसको हम ठीकि प्रूणिंग करें और प्रूणिंग करना से क्या होता है कि इसमें नए पत्ते जो निकलते हैं उसी में ही कलिया बनती है जो आपको भर-भर की फूल देंगे और जो नए ब्रांचेस बनेंगे उससे आपका प् खेंक्स फूर वाचिंग